राजुबाई के लिए अगला भजन मैं शुरू से ही कान पकड़के ये भजन कोशिश करूँगे ये गुजरात का भजन है और गुजरात का लहजा बहुत अनोठा है और बहुत ही कठिन तो मैं अपने अंदाज में विजुली ना चमकारे मोती ना परोविल्यो पानबाई गाने की कोशिश करूँगे ये कितनी जबरदस्त बात है कि एक सास अपनी बहु को हर रोज ग्यान का एक भजन सुनाती है और कहती है विजुली ना चमकारे मोती ना परोविल्यो अचानक अंधारा थासे जोतारे जोतामा डिवसो विया जासे पानबाई एकवीस हजार छहसो ने काल खाशे तो एकवीस हजार छहसो इतले सुन कोई ने खबर चे राजबाई ने तो खबर चे एकवीस हजार छहसो इतले सुन हाँ? श्वास तो मैंने जब ये पहली बार सुना तो मैंने सुचा मैं आजमा के देखती हूं तो मैंने अक्चुली टाइम किया वन मिनिट में कितनी स्वान सोती है और फिर मल्टिप्लाई किया एकवीस हजार छहसो बिजली के चमकने तक का समय हमारे पास सुफी वो होता है जो हर पल मौत के सामने खड़ा रहता है हर पल सजग के ये मेरा आखरी पल हो सकता है और फिर बात है मोती पिरोने की कर्मयोगी बनने की जो करना है धरा का धरा न रह जाए जान्याने जेवी आतो अजान छेरे पानबाई अधूरिया ने नो कहवाए half-baked seeking जिसको कहते ना इधर के ना उधर के ना घर के ना घाट के मुझ जैसे कबीर गाने वाले लेकिन वापिस अपनी कुटिया में छुपने वाले ऐसे ऐसे लोगों को कहा है कि ये अधूरिय लोगों की समझने की बात नहीं है गुपत रस नो खेल छे आ अठपटो आंटी मेलो तो समझाए ये गुपत रस का खेल है अठपटा है कबीर की बानी अठपटी जटपट लखी न जाए जो जन जटपट लखी लहे वाकी खटपट ही मिट जाए पर मुश्किल है इस अठपटी बानी को अंतरसाथ करना अपने आचरन मेलाना गाना, बजाना, लोकरिजाना आसान चलना, मुश्किल गुपत रस नो खेल छेया अठपटो तमें आँटी मेलो तो समझाए आँटी एटले हू तमने सु समझाओ तमें मने समझाओ आँटी एटले सु मुखी दो क्रोस आपार थी एपार था ही जवान अच्छा जे गायक पासे थी मैं सिख्यू एमने किदू मने के आंटी एकले तमारा मन मा जे गांठो पड़ी जाये छे आंटी ओ और ये कुँ विचार की गांठे है छोटे पन छोटे विचार की गांठे इनको छोड़ना पड़ेगा तब समझ में आएगा मान रे हां मान की गांठे वाई हाई वो तो सबसे बुरी है ना मान मरियादा लज्जा कुल की लज्जा ये सब भटकाने वाली बाते हैं मान रे मुकीने तमे आओ रे मैदान महरे जाने ली जो जीव के री जातने सजाती विजाती नी जुगत दिखाडूने बीबे रे पाडी दव बीजी भातने वाह क्या confidence है गंगा सती की अवाज में कि मेरे मैदान में आना है तुम्हे तो मतलब एक challenge जैसा है है ना तो अपना मान छोड़के आना होगा जैसे कबीर कहते हैं ये तो घर है प्रेम का खाला का घर ना ही शीश काट भोई धरे तब बैठे घर माही यहाँ भी मान की बात है कबीर की वे आख्या में मान यानि हमारा सर जिसको काटना होगा चाखो चाहे प्रेम रस राखो चाहे मान दो खड़क एक मियान देखा सुना नहीं कान एक मियान में क्या दो खड़क फिट आएंगे तलवार कोई स्कोप नहीं है तो या तो प्रेम का रस चकलो या फिर अपना मान मरियादा इंटाक्ट रखो दोनों एक साथ नहीं तो जब मैं था तब हरी नहीं अब हरी है मैं नहीं प्रेम गलियती सांकडी ही या में दो समाए नहीं तो कितनी सुंदर बात अगर मान को छोड़के मेरे मैदान में आओगे तब तुम अपने जीव की जात को पहचान पाओगे मान तो एक लेप है जो चड़ा हुआ है तुमारी जीव के उपर धरम का मान, देश का मान, मजभब का मान, बहुत जमीदार होने का मान सजाती विजाती नी जुगत देखाड़ू तमने में सजाती विजाती, अस एंदेम अपने पराए, मेरी जात के पराए जात के ये जो डूआलिटी, दूई का भाव है, जिसमें हम जक्ड़े रहते हैं इसको छोड़के गंगासती पूरी अथारिटी के साथ कहती है मैं तुम पर एक और डिजाइन की स्टैंप लगाने की कापासिटी रखती हूँ और अगर हम कबीर और गंगासती और संतों की बात को सही मायने में समझेंगे तो वो हमें दूई की भावना में अपना अस्तित्व ढूणने का कभी नहीं कहेंगे कि तुम्हारा अस्तित्व हिंदू है, मुसलमान नहीं है, वो कभी ऐसा नहीं कहेंगे वो एक दूसरी आइडेंटिटी की छाप देंगे आपको और वो है समूंद में एक भूंद होने की आइडेंटिटी एक भूंद में पूरा समूंद विराजमान है बूंद के बगेर समूंद कहां? आप समूंद भी है और बूंद भी ये आइडेंटिटी कभीर आपको दिखाएंगे आपकी गंगा सती आपको दिखाएगी आपकी बूंद पड़ी समूंद में जाने है सब कोई लेकिन समूंद समाना इस बूंद में जाने बिरला कोई और समूंद में सब कुछ है हिंदू भी है, मुसल्मान भी है, औरत भी है, पुरुष भी है, हम भी है, पराय भी है, सब हैं समूंद में और वो आप में भी हैं लेकिन हम कहते रहें, कि हम ये हैं, वो नहीं हैं, इसलिए तो इतने दरे हुए हैं हम, क्यों हम अपनी व्यापकता के साथ मिली नहीं पाए, अपने छोटे पन को लेके दरे हुए, पूरी जिंदगी बिसार दी तो अगली बार हमारे दिल में एक नफरत की भावना उठे है, तो इस सत्संग को याद कीजेगा, नहीं तो इसको हम शम्शान वेराग्य कहेंगे कोई गुजर जाता है, तब सब जीवन का सत्य समझ में आ जाता है, बस कुछ देल, फिर मरघट से आप घर तक पहुंचे, फिर वही खिट-पिट और खट-पट शम्शान वेराग्य नहीं चाहिए, हमें सत्संग में बहुत उंची-उंची बाते नहीं चाहिए, हमारे अपने रोज मर्रा के जीवन में, जब आप नफरत, मुसल्मान के प्रती, किसी नीची जाती के प्रती, किसी को नीचा कहने के प्रती आपके मन में भावना उठे, त जब आप वोट डालें, तब कबीर की बानी याद करें. आप नफरत के लिए वोट देंगे, या प्रेम और सद्भाव के लिए. अचनक यांधारा था शेजी, जो तरे जो तामा दिवसों में अजासे पान बाही, एक वीस हजर चासों ने हे काल था शेजी. विजलीन अचाहा मकारें, भर मोटिला परोविल्यों पांड बाही, अचनक यांधारा था शेजी. जो तरे जो तामा दिबसो वे आजा से पान बाई एक वीस हजार चासों ने है काड़ खाशे जान यारे जेविया तो है या जान छेरे पान बाई अधुरिया में धो कहवाए थी जान यारे जेविया तो है जान छेरे पान बाई अधुरिया में नो कहवाए थी गुपत रसनों खेल छेया याट पटोने आंटी रह में लो तो समझाए जी गुपत रसनों खेल छेया याट पटोने आंटी रह में लो तो समझाए जी विजडी न चाहा मकारण मतिडा परोविल्या पाण बाई अचनाक यांधा थाशे जी जो तरे जो तामा दिवसों वे अजा से पान बाई एकवीस हजार छासों ने काल खाशे मनरे मुखी ने तमे आवोने मेदाना महारे जानी ले जो जीव केरी जाता ने सचाती विजाती ने जुगती देखाडूं होने बीबेरे पाणी दो बीजी भात ने सचाती विजाती ने जुगती देखाडूं होने बीबेरे पाणी दो बीजी भात ने बीजली ना चाहा मकारा है मतिला परोहिल्यों पाण बै अचनाक यावां धारा था शे जो तरे जो तामा दिवसों फे अचा से पान बाई एक वीस हजार चा सोने कार था शे पिंडरे भ्रमाओ आंड थीराय परचाय गुरू जे महारों एनोरे देखाड़ू तमने देस जी पिंडरे भ्रमाओ आंड थीराय परचाय गुरू जे महारों एनोरे देखाड़ू तमने देस जी गंगरे सकीतों एमाज बोलिया में के नई मयादो जराहे लेश जी गंगरे सकीतों एमाज बोलिया में गंगरे मयादों जराहे लेश जी विजली नचाह मक्कारे था मतिडा परविल्यों पन्भाई अचनक यांधारा खाशे जी जो तरे जो तामा दिरस ने आजा से पान पाई चाहँ पान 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 कर दो कर दो